गूड मॉर्निंग, इन दस वीडियो वी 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 डिस्केस अबाउट टू दी टैंजेंट्स दोज आपर पर्पेंडिकुलर तो इच अधर इस वीडियो में हम लोग जो डिस्केस करेंगे वो डिस्केस करेंगे कि एक पॉइंट से, एक्सटरनल पॉइंट से अगर आप पॉइंट वो उतना ही होगा जितना की रेडियल डिस्टेंस है, उस सरकल का रेडियस है, राइट, इफ टू टैंजेंट स्टार्ट्स प्रॉम एन एक्स्टरनल पॉइंट और दोनों टैंजेंट पर्पेंडिकुलर हों तो इच अधर, तो एक स्क्वायर बनता है, रेडिय पॉइंट पी है, और यहां से एक टैंजेंट ये गया, दूसरा ये गया, ये दोनों एक दूसरे के पर्पेंडिकुलर हैं, कि एंगल जो पी है आपका, वो 90 डिगरी का है, राइट, ये एंगल जो है, ये एंगल वो 90 डिगरी का है, तो इसके जो इंटर्सेक्ट होंगे, उन्दा circle एक B है और एक A है तो जो P A और P B जो distance होगा वो distance किसके equal होगा यह radius के तो O A is equal to P B और O B is equal to A P तो यह 4 जो sides हैं वो equal होगी that means कि जो इनके angle है B A और O वो भी 90 degree के होगे suppose this is the theta this is of 90 degree और यह 90 degree इसलिए भी है क्योंकि यहाँ यह जो आपका tangent है इस tangent से जब आप radius को join करते हैं तो वो 90 degree पे होगा इसी तरीके से इस tangent पर जब आप इस radius को join करते हैं right O point को join करते हैं तब यह 90 degree का angle होगा this one तो वो angle 1 angle 2 is of 90 degree this is given of 90 degree तो यह angle कितना होगा तो 90 plus 90 plus 90 plus theta is equal to 360 तो 3 is also this theta is also of 90 degree right P A is equal to P B and O B is equal to O A that is the radius right so अगर कोई जो tangent है पर्पेंडिकुलर है तो गोई एक स्क्वेर डवलप करेंगे तो यह idea आपको माइन में रखना है इस idea को हम लोग यूज करेंगे next video किसी दूसरी problem में right to find the angle or to find the side of any अगर suppose कि our radius given है and in numerical problem they ask you find out the distance P B then obvious it is equal to the radius लेकिन उससे पहले आप यह clear कर दें कि यह angle 90 degree है right so इस video में इतना ही और next video में कोई दूसरी tip कोई भी problem है तो आप message box में comment करके पूछ सकते हैं so thanks for time